जैहिन दोस्तो स्वागत आप सभी का एमर्ट टेक्नोलोजी में प्रैक्टिकल एक्जाम को लेकर बच्चों के मन में काफी कोशन है काफी डाउट है जो बच्चों काफी प्रिसान कर रहे हैं जो कुछ नॉर्मल कोशन मेरे पास लगतार आ रहे हैं उनमें से चार पांच कोशन सभी के कोमन है कि सर प्रैक्टिकल में कितने कोशन आएंगे और एक्जाम सेंटर पर जहां भी आपका प्रैक्टिकल का एक्जाम सेंटर गया है वहाँ पर उसी इंसिट्यूट के टीचर प्रैक्टिकल में मुक्राइल शाएंगे प्रैक्टिकल में लेंघ कर लेते हैं और पर परशन है किस तरीकि कोशन हमसे पूछा जाएंगे क्या प्रैक्टिकल में OMR पे ही हमारा प्रैक्टिकल होगा यानि उसमें भी MCQ परशनाएंगे जैसे थियोरी माते हैं तो बहुत से डाउट बच्चों के मन में हैं तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के डाउट किलियर करने की पूरी कोशिश करूँगा अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बोक्स में कमेंट करके पोच सकते हैं अगरवाईज आप इंस्टा काड है मेरे पास एक बच्चे का अजयतोमर इनका नाम है और इनका जो सेंटर गया है वो यहां पर गया है चंदन कंप्यूटर यह बड़ोत बागपत में इस्टिट्यूट है चंदन कंप्यूटर यहां पर इनका सेंटर गया है ओ लेवल के प्रेक्टिकल का इनके चार एक में पर कर बतादू पहले 10 नंबरना का समय दिया जाएगा और इसमें 100非常 Queshan का यह होगा, इसमें आपसे 80 नंबर का जो है, Computer पे कराया जाएगा, और 20 नंबर का आपसे Yvah होगा, यानि पूछा जाएगा, Total आपके 100 नंबर यह Total हो जाएंगे, ठीक है, 80 नंबर का आपसे Question करवाए जाएंगे, कम्प्यूटर पर करवाई जाएंगे चाहे लिखने के भी होंगे और 20 नमबर का वो आपसे पूछेंगे सबसे पहला प्रशन यह है कि सर कितने question हमारे exam में आएंगे आपके exam में 4 से 5 question आएंगे एक question हो सकता है अथवा में हो यानि और में यानि अगर आप इसे नहीं करना चाहते तो आप नीचे वाल कर सकते हैं इस तरीके से आपको एक दो question optional में मिलेगा कि आप अगर इसको नहीं करना चाहते तो आप इसको कर सकते हैं टोटल चार प्रशन होंगे आपके ठीक है हो सकता है 25 25 नंबर के हो वहाँ पर आपको नंबर दिखा देगा उसके बाद आपको उसमें दिखाएगा कि यहीं आपको question करने हैं और यही question जो आप कर रहे हो इनहीं के बारे में आपसे question जो है examiner पूछेगा वायवा के तोर पर जो 20 नंबर का होगा यानि जो question आप computer पे करोगे या copy पे लिखोगे उन्हीं question के बारे में examiner आपसे पूछेगा जो की 20 नंबर का वायवा कहलाता है ठीक है बात सबसे बड़ा confusion यह है कि क्या examiner जो है वो nailet की तरफ से आएंगे या उसी institute के examiner वहाँ पर होंगे तो जो आप आपका वाहिवा होगा उसमें जो बाहर से teacher आएंगे nailet की तरफ से ठीक है वो nailet की तरफ से examiner आएंगे और वो ही आपसे वाहिवा पूछेंगे जो भी question पूछना है उनको वही आपका वाहिवा लेंगे तो यह थोड़ी सी परिशान ही हो जाती है अगर आपने institute अगर आप कोई question समझ में नहीं आ रहा हो तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि सर यह question हमें समझ में नहीं आ रहा है तो वो थोड़ी आपकी help कर दें otherwise cheating वगएरा तो बिल्कुल नहीं चलेगी पैसे वगएरा बिल्कुल भी नहीं चलेंगे ठीक है उसके बाद cheating मैंने बताई दिया दूसरा पेपर भी है आपका हमारा चुत्ता question है वो यह है कि उसी दिन हमारा दूसरा भी पेपर है तो क्या करें अगर आपका उसी दिन दूसरा भी पेपर है और आपकी यानि ओ लेवल का practical की तैयारी नहीं है दूसरे पेपर की आपकी full तैयारी आच्छी तैयारी है तो आप इसका practical छोड़ेंगे तो आपको इसका theory exam भी छोड़ना ही पड़ेगा उसको भी आप ना ही दे तो अच्छा है ठीक है जब आप practical exam नहीं देंगे किसी भी module का हो चाहे M1 का हो M2 का हो M3 का हो हो या M4 का हो इससा मत करना कि आपका M2 का जिस दन paper है उष्ची लेखपाल कभी है तो आप सारे ही practical छोड़ दो जिस दिन आपका जिस module में आपका उस दिन लेकपाल का है तो आप ब्रॉक्षा कर प्रैक्टिकल चूड़ सकते हैं लेकिन आप जिस भी सूरें का यूसको थ्यूररी हैं चोड़ना होगा देने तो आप जा सकते हैं लेकिन उसका फाइदा पिश नहीं होगा प्रैक्टिकल और फिरेंऊ को एक साथ PASS करना जरूरी है, दोनों को एक साथ देना जरूरी है, समझ माईवाद 22 अगस्ति से एकजाम है थियोरी के तो इन PRACTICAL को देने के बाद थियोरी एकजाम भी देना जरूरी है, तब ही जाके आप overall दोनों चीजों में PASS होने के बाद ही first यानि किसी एक module में pass माने जाओगे ठीक है तो ऐसा मत करना कि practical exam छोड़ दिया और theory exam दे दिया तो हम pass हो गए अच्छे marks आगए theory exam में उसे वो theory exam जोगा 100 number कोगा आप उसमें से 80 number भी लिया ना 100 number में 100 में से 100 भी आप लेकर आओगे तब भी आप फैलो क्योंकि practical exam अपने छोड़ दिया है तो उसका कोई फाइदा नहीं है क्योंकि practical भी pass करना mandatory है जरूरी है ठीक है तो ये है exam ने बहार से आएंगे question मैंने आपको बता दिया 4-5 question मिलेंगे उसमें से 4 question करने होंगे 20 नंबर का वाईबा होगा 3 गंटे का समय मिलेगा और cheating वगएरा महाँ पर होगी नहीं तो अपनी तयारी अच्छे से गर के जाना exam center पे एक तो admit card का print out ले जाना आधार card ले जाना ID के तोर पे अपना एक photo भी आप लेकर जा सकते हैं वहीं पर आपको जमा करना होगा उसको आपको घर पे लाने की इजाज़त नहीं होगी ठीक है तो जो भी आपका question paper होगा वो आपको वहीं पर जमा कराना होगा और इसाब इसमें instruction दिये गए हैं आपके admit card में नीचे आप इनको अच्छे से पढ़ लीजेगा time वगेरा time close time क्या है और आपको पोचने का time क्या है कब से exam सुरू होगा कब exam कतम होगा इसाब instruction में नीचे दिया गया है आप इनको अच्छे से पढ़ सकते हैं जो भी आपका doubt हो यहां से clear हो जाएगा ठीक है अगर आपका अब भी कोई doubt है तो comment books में comment करके आप बोच सकते हैं उसका reply यह आपको वहाँ पर जरूर मिल जाएगा ठीक है दोस्तो तो मैं उम्मीद करता हूँ आपका अब कोई भी doubt नहीं होगा और आपने अच्छे से तयारी की होगी कुछ बच्चों का यह भी है कि सर हमने बिल्कुल भी तयारी नहीं की है तो हम क्या करें देखे जो आपका syllabus है उसमें से कहीं से भी कोई भी question आ सकता है तो आपको syllabus मैंने आपको पहले भी वोला था कि जो भी syllabus है उसको complete करें उसको अच्छे से पढ़िए उसी में से आपका practical होगा और वहीं से question आएंगे ज्यादा hard practical होगा नहीं नोर्मल होता है आपसे जो question पूछे जाएंगे वो भी normal ही question पूछे जाएंगे अतना hard कुछ होगा नहीं वहापे जो question आपने वहाँ पर करेंगे computer पे उसी के बारे में आपसे पूछेंगे मान लिजे email से कोई question आगया है और आपसे email के बारे में examiner question पूछेगा ठीक है तो ज़्यादा कठिन नहीं होता है वाईवा आप normal आराम से जाओ आपका अच्छा practical हो जाएगा ठीक है कोई doubt हो तो आप comment box में comment करके पूछ सकते हैं अगर आप channel पर नहीं है तो please channel को subscribe कर लिजे bell icon प्रेश कर लिजे ताकि आने वाली वीडियो को notification आपके पास सबसे पहले पहुचे मिलते हैं next वीडियो में तब तक कि लिजा हिंद जय भारत